आज हमारे सामने खबर आई है आक्षे कुमार को लेके और उन्होंने अभी जिकर किया है सल्मान खान का शो बिग बॉस के बारे में चलिए जानते हैं क्या है यह पूरा मामला इसको लेके हम लोग चर्चा करेंगे करोना वारे से जुड़ी हुई हर एक अपडीर पाने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करेंगे अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो कमेंड बॉक्स में कमेंड करते हूं जरू करते हैं आज की नियूर से जैसे कि आप लोगों को पता है कि सल्मान खान भी काफिजा चारिटी करते हैं और उसी के सासता अक्षे कुमार ने भी अभी मतले गौर्मेंट को 25 करोन रुपए दिया है लोगों की मदद के लिए और अभी उन्होंने एक इंटर्वियू में यानि की एक इंटर्वियू हाली में ही हुई है लोगडाउन के उपर अभी आप लोग किया और उसे दोरान ही उन्होंने यह बी चीज़ बोला कि कुछ देर कुछ देर पहले मैं अपनी स्क्रिप्ट पढ़ रहा था पडियूसर डिरेक्टर के साथ वीडियो कॉल पर था हाला कि यह उतना ज़रा असान नहीं है पर इसकी भी आदत डालनी पड़ेगी और उन्हो कि आपने आपकी सेफटी रखने के लिए घर के अंदर रहें और अपने बच्चों को सेफ रखें और अपना जो कि प्रोटीन खाना है अपने आपको ताकतवर बनाएं कि गर बाई दवे कुछ भी ऐसा छोटी मोटी अगर बिमारी आपको आ रही है सर्दी जुखाम अगर आपको आ रहा है तो आप बाहर आप टाब्रेट्स ना खाया आप उसी से ठीक हो जाए तो अब भी उन्होंने यह भी चीज़ बोले कि टेक्नोलजी जो है उसका हमें सहारा लेना चाहिए और यह काफिजा बहत्रीम भी है मैं तो किसी को नहीं बोल सकता कि वो मेरे घर पे आ करना चाहिए जैसे कि मैं भी अपने काम कर रहा हूं वीडियो कॉल पे मैं रहता हूं स्क्रिप्ट वगारा वीडियो कॉल पे मैं पढ़ता हूं पढ़ने का दिसक्रिशन करते हैं डिसक्रिशन करने के बद अगर ओके तो नहीं है तो अब ही मैं अपनी मूविस के लिए मैं सब्चुन स्क्रिप्ट्स वगारा पड़र को कि अभी मेरे पास टाइम है तो वह इस कितना अच्छा कर रही है अगर आप भी अपने अपनों के चिंता कर रही है तो वैसे तो आप घर के अंदर ही रहिए आपके अपने कही दूर है तो उनके साथ वीडियो कॉल कर सहारा लेक झाल